जय भारत, विजय भारत बच्चों। बहुत दिनों के बाद यूट्यूब पर अब वीडियो अपलोड करना हो रहा है, थोड़ा बिजी शेड्यूल हो गया था, लेकिन इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। आज हमारा LECTURE 6 है जिसमें हम पढ़ेंगे Possession. ठीक है, तो आज हम Possession पढ़ेंगे Noun में, हमारा नया टॉपिक भी है और थोड़ा सा Possession के बारे में जान लेते हैं। Possession मतलब अधिकार। ठीक है, तो अंग्रेजी भाषा में अधिकार दो तरीके से शो होती हैं, एक अपोस्ट्रोफी एस से और दूसरा ऑफ से। ठीक है, तो अब हमें यह पढ़ना है कि अपोस्ट्रोफी एस कहाँ लगेगा और अपोस्ट्रोफी एस का कहाँ कहाँ प्रयोग है और ऑफ का प्रयोग कहाँ होगा। ठीक है, इधर स्क्रीन पे भी आपको लिखा हुआ दिख रहा है, in the English grammar possession shows a relation of belonging between one thing and another, यानी कि एक चीज का किसी दूसरी पे अधिकार होना। In English apostrophe S and of are used to make possession, और अंग्रेजी में अपोस्ट्रोफी एस और ऑफ का प्रयोग अधिकार बनाने के लिए यानी कि Possession के लिए होता है। तो हमारा रूल नंबर 1 है कि we make possession of non living thing using of. ठीक है, यानी जितनी भी नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं हम उनका Possession ऑफ से बनाते हैं, वहां पर हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग नहीं करेंगे। जैसे आपको इधर कुछ एग्जाम्पल्स दिख रहे हैं, उसमें लिखा है स्प्रिंग्स फ्लावर, तो आप लिखेंगे द फ्लावर ऑफ स्प्रिंग। ऐसे इधर लिखा है एक और एग्जाम्पल कार्ट्स व्हील, तो कार्ट जो है वो कैसी है, नॉन लिविंग थिंग है, तो इसका Possession किससे बनेगा, अपोस्ट्रोफी एस से नहीं बल्कि ऑफ से बनेगा। तो हम कैसे लिखेंगे, a wheel of a cart, है ना। तो हमें याद रखना है कि नॉन लिविंग थिंग्स के जो Possession है वो किससे बनेंगे, ऑफ से बनेंगे। रूल नंबर 2 कह रहा है कि जितना भी लिविंग बीइंग्स है यानी जीवित अस्तित्व है, तो लिविंग बीइंग्स के जो Possession है वो अपोस्ट्रोफी एस से बनेंगे। ठीक है, तो जैसे Maria's poems, Susanna's laptop, Saurav's bat, तो मारिया, सुजाना, सौरभ ये सब कैसे हैं, लिविंग हैं। ठीक है, तो लिविंग थिंग्स कैसे Possession बनेंगे, अपोस्ट्रोफी एस से। पर ऐसा नहीं है, आपने पढ़ा होगा कि लिविंग बीइंग्स के साथ भी ऑफ का यूज आपने पढ़ा होगा, तो याद रखिए इसका यूज होता है, हम इसको बाद में पढ़ेंगे, लेकिन इसका यूज कहाँ होता है और किस तरीके से करना है इसको हम बाद में पढ़ेंगे। यह है कि होता है, आपने पढ़ा भी होगा, लेकिन उसका एक केस है, उस केस के अकॉर्डिंग ही हम जो है लिविंग थिंग्स के साथ या लिविंग बीइंग्स के साथ ऑफ का प्रयोग करते हैं। तो ऑफ का प्रयोग कहाँ पर होता है यह हम आगे कभी डिस्कस करेंगे। आज इस टॉपिक के लिए हमें बस यही माइंड में रखना है कि 99.50% आपको लिविंग बीइंग्स और लिविंग थिंग्स के साथ अपोस्ट्रोफी एस का ही प्रयोग करना है, ऑफ का नहीं। ठीक है, लेकिन ये इसका मतलब ये नहीं है कि ऑफ का प्रयोग नहीं होता, होता है, लेकिन हम बाद में पढ़ेंगे कि किस कारणवश हमें ऑफ का प्रयोग करना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Rule number three rule number three कहता है कि ऐसे Noun चाहे वो सिंगुलर हो या प्लूरल, ठीक है, अगर उनकी एंडिंग एस से हो रही है तो उसका जो Possession है वो सिर्फ अपॉस्ट्रॉफी से बनेगा, अपॉस्ट्रॉफी एस से नहीं। किससे बनेगा? सिर्फ अपॉस्ट्रॉफी से, अपॉस्ट्रॉफी एस से नहीं। जैसे एग्जाम्पल्स देखिए, इसमें लिखा है गर्ल्सेस स्कूल, गर्ल्सेस स्कूल नहीं होगा, खाली गर्ल्स स्कूल होगा। एस रिमूव कर देंगे, अपॉस्ट्रॉफी वहीं पर रखा रहेगा या हम वहाँ पर उसे छोड़ देंगे। ऐसे बॉयज हॉस्टल, तो बॉयज हॉस्टल नहीं होगा, बॉयज हॉस्टल होगा। आ रही है बात समझ में? तो जैसे मान के चलिए कोई सिंगुलर Noun भी है, जैसे जीसस, तो जीसस के भी लास्ट में एस आ रहा है, तो वहाँ पर इसका ऐसे नहीं लिखेंगे जीसस इज स्पीच, हम लिखेंगे जीसस स्पीच, यानी जीसस के बाद हम सिर्फ अपॉस्ट्रॉफी लगाएँगे, एस का प्रयोग नहीं करेंगे। रूल नंबर फोर कहता है कि जब किन्हीं दो व्यक्तियों का किसी एक व्यक्ति पर समान अधिकार हो या वस्तु पर समान अधिकार हो तो हम दूसरे वाले के साथ अपॉस्ट्रॉफी एस का प्रयोग करते हैं। तो देखिए इधर ध्यान से देखिए, English में भी लिखा है when two nouns indicate common possession apostrophe S is added to the latter. Latter मतलब बाद वाला, तो बाद वाले पर हम अपॉस्ट्रॉफी एस का प्रयोग करते हैं। जैसे Olga and Oksana's mother is Galina, तो ओल्गा एक लड़की है, अक्साना एक लड़की है, वो दोनों बहनें हैं जिनकी माँ गलीना है, तो दोनों बहनों का अपनी माँ पर समान अधिकार होगा। तो जब किन्हीं दो व्यक्तियों का किसी एक व्यक्ति या वस्तु पर समान अधिकार होता है तो हम दूसरे वाले पर यानी सेकंड वन पर हम जो है अपॉस्ट्रॉफी एस का प्रयोग करते हैं या Possession शो करते हैं। तो इसका मतलब है, इस सेंटेंस में ये मतलब हो गया जो गलीना है वो ओल्गा और अक्साना की माँ है। ऐसे ही एग्जाम्पल टू देखते हैं, उसमें लिखा है after the ceremony everyone who attended Anushka and Virat's wedding. तो अनुष्का और विराट की शादी हो रही है, तो अनुष्का की अलग शादी नहीं हो रही, विराट की अलग शादी नहीं हो रही है, यानी अनुष्का और विराट की जो शादी है वो एक ही है। तो walked across the street to the reception, तो वहाँ पे जो लोग आए हैं जिन्होंने अटेंड किया है वो रिसेप्शन के लिए जो है स्ट्रीट के उस पार टहल रहे हैं या जा रहे हैं। तो शादी जो है वो अनुष्का और विराट की एक ही है, इस कारण से विराट के पास यानी कि जो लेटर वाला है यानी बाद वाला है अपॉस्ट्रोफी एस का प्रयोग हुआ है। रूल नंबर फाइव देखते हैं कि when two owners indicate separate possession, ठीक है, मान के चलो कोई एक वस्तु है जो सामान दिखती है, ठीक है, और सामान दिखती है पर है नहीं मतलब, और उस पर किन्हीं दो व्यक्तियों का अलग-अलग अधिकार है। जैसे पोइट्री है, पोइट्री तो सभी की हो सकती है, ठीक है, उपन्यास है वो तो किसी का भी हो सकता है, ठीक है। तो जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, समझते हैं, जैसे I like Tolstoy's and Vladimir's novel, तो ये रशिया के दो बड़े लेखक हैं, टॉल्स्टॉय और व्लादिमीर। तो टॉल्स्टॉय की अपने उपन्यास होंगे, व्लादिमीर के अपने उपन्यास होंगे। तो वलद तो जब हम दोनों पर अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग कर देते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि टॉल्स्टॉय का उपन्यास अलग है और व्लादिमीर का उपन्यास अलग है। या हम ऐसे भी मान सकते हैं कि व्लादिमीर का जो उपन्यास है वो टॉल्स्टॉय का नहीं है और जो टॉल्स्टॉय का उपन्यास है वो व्लादिमीर का नहीं है। व्लादिमीर का अपने उपन्यास पर अधिकार है, टॉल्स्टॉय का अपने उपन्यास पर अधिकार है। ऐसे ही एक दूसरी देखते हैं, I drove Susanna's and Irina's car yesterday, यानी कि मैंने कल जो है वो सुजाना की कार भी चलाई और इरीना की कार भी चलाई। तो सुजाना की अलग कार थी और इरीना की अलग कार थी। जब किन्हीं दो व्यक्तियों का, ध्यान से सुन लीजिए, किसी समान दिखने वाली वस्तु पर अलग अलग अधिकार होता है, जैसे कार तो उसकी भी है, कार तो इसकी भी है, ठीक है, तो जब अलग अलग अधिकार होता है तो हम दोनों पर ही अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये पांचों रूल समझ में आ गए होंगे। फिर भी अगर नहीं आए, मैं हर लेक्चर में कहता हूं, आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है, या तो मैं वहीं आपको रिप्लाई करके समझा दूंगा। अगर किसी के डाउट्स ज़्यादा हैं तो अलग से भी मैं वीडियो बना दूंगा। आगे बढ़ते हैं, rule number six. Rule number six कहता है कि अराइवल और डिपार्चर शब्द से पहले अगर कोई Noun लगा हो तो वो Noun अपोस्ट्रोफी एस लेता है, यानी Possession लेता है, उस पर हम Possession शो करते हैं, फिर वो चाहे लिविंग हो या नॉन लिविंग हो। जैसे इसमें तो नॉन लिविंग्स हैं, आना तो मतलब व्हीकल्स का ही होता है। ट्रेन्स अराइवल, शिप्स डिपार्चर, तो हमें याद रखना है कि जहां पर भी अराइवल और डिपार्चर दिखे तो उससे पहले जो भी Noun आए उस पर हमें अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करना है। अरे बात समझ में, आसान आसान से रूल है। अधिकार शो करना है, अधिकार शो कर दिए, ठीक है, दो ही तरीके से अधिकार शो होती हैं, ऑफ से होती हैं और अपोस्ट्रोफी एस से होती हैं। आ रही है बात समझ में? रूल नंबर सेवन पर आते हैं। रूल नंबर सेवन कह रहा है कि इंडेफिनिट pronoun, जो भी इंडेफिनिट pronoun होते हैं उनके Possession अपोस्ट्रोफी एस से शो किए जाते हैं। वैसे तो pronoun पर Possession नहीं लगते हैं क्योंकि पजेसिव pronoun खुद होती हैं, पजेसिव एडजेक्टिव्स भी होते हैं, लेकिन इंडेफिनिट pronoun एक फिगर, एक बॉडी को डिनोट करते हैं, तो इसलिए उन पर हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग कर देते हैं या करते हैं। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल्स लिखा है, एवरीबडीज बुक्स आर हेयर, यानी हर किसी की किताबें यहाँ हैं, तो एवरीबडी इंडेफिनिट pronoun है और इंडेफिनिट pronoun के साथ अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया गया है, यानी हर किसी की किताबें, हर किसी की किताबें। Trying putting yourself in another shoes, another जो है, ठीक है, वो भी एक pronoun है। इसके बाद जो है, अच्छा, किसी व्यक्ति को डिनोट करता है क्योंकि अपोस्ट्रोफी एस यूज हो रहे हैं इसमें, समथिंग, एनीथिंग ऐसे नहीं। तो ऐसे pronoun जो किसी व्यक्ति को यानी लिविंग बीइंग को, हम पहले भी पढ़ चुके हैं लिविंग बीइंग के साथ अपोस्ट्रोफी एस का यूज होगा, तो ऐसा आप उन प्रोनाउंस को मत ले लीजिएगा इनडेफिनेट pronoun में जो थिंग्स को डिनोट करते हैं, जैसे समथिंग, एनीथिंग, नथिंग, एवरीथिंग, इनको आपको डिनोट नहीं करना है, ठीक है। जो किसी एक फिगर, किसी एक बॉडी या किसी एक लिविंग बीइंग को डिनोट करती हैं या उनको रिप्लेस करती हैं, ऐसे pronoun पे अपोस्ट्रोफी एस लगानी है। आ रही है बात समझ में? तो देख लीजिए एक बार रूल नंबर सेवन कि सम प्रोनाउंस लाइक, देखिए मैंने लिखा भी है येलो कलर में आप पढ़ेंगे, nobody, anyone, somebody, someone, nobody, no one, everybody, everyone, other, any, another, each other, one another. तो देखो इसमें मैंने कहीं भी नहीं लिखा एवरीथिंग, एनीथिंग, नथिंग, समथिंग, है ना, थिंग्स वाले नहीं लिखे क्योंकि थिंग्स के साथ ऑफ का प्रयोग होता है, तो थिंग्स के साथ हमने नहीं लगाना। तो जो लिविंग बींग्स वाले हैं यानी जो उनको रिप्लेस करते हैं उनके साथ हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करेंगे। रूल नंबर एट देखते हैं। अगर, अगर इनडेफिनेट pronoun के बाद एल्स लगा हो तो हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग एल्स पर करते हैं, इनडेफिनेट pronoun पर नहीं। जैसे I can rely on you not somebody's else, मैं तुम पर डिपेंड रह सकता हूं लेकिन किसी और पर नहीं। या मैं तुम पर रिलाई ऑन के दो अर्थ होते हैं, एक टू डिपेंड और एक टू बिलीव, ठीक है, विश्वास करना भी होता है और डिपेंड होना भी होता है। अच्छा, एक और भी बात याद रखिएगा कि रिलाई के साथ प्रीपोजिशन ऑन आता है और बिलीव के साथ प्रीपोजिशन इन आता है, ठीक है, रिलाई के साथ प्रीपोजिशन इन नहीं आता। मान के चलो वहां पर एरर इनडेफिनेट pronoun या Possession की नहीं आई तो हो सकता है वहां पे प्रीपोजिशनल एरर हो, वहां पर ऐसे लिख दें I can rely in you not somebody else's, है ना, ऐसे लिख दें। लेकिन अभी हमें फोकस करना है Possession पर, तो रूल नंबर एट कहता है कि अगर इनडेफिनेट pronoun के बाद एल्स का प्रयोग हो रहा है तो हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग एल्स पर करेंगे, इनडेफिनेट pronoun पे नहीं। तो आप एग्जाम्पल नंबर वन देखिए, I can rely on you not somebody's else. तो ऊपर वाली साइड में मैंने समबडी यानी इनडेफिनेट pronoun पर अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया है, लेकिन वो क्या हो गया, इनकरेक्ट। हमें यूज किस पे करना है, एल्स पर करना है। तो नीचे मैंने करेक्ट sentence लिखा है, I can rely on you not somebody else's. Same thing is with the example second, that is not Susanna's handwriting, it must be someone's else. तो समवन पर नहीं होगा, एल्स पर होगा। That is not Susanna's handwriting, it must be someone else's, it must be someone else's. तो एल्स पर हम प्रयोग करेंगे। रूल नंबर नाइन देखते हैं।
देखिए, अगर हम किसी चीज़ का कंपैरिजन कर रहे हैं, किसी चीज़ का, जैसे व्यक्ति का कर रहे हैं तो व्यक्ति के साथ होगा, व्यक्ति की चीज़ का कर रहे हैं तो व्यक्ति की किसी चीज़ के साथ होगा। तो ऐसे कंपैरिजन में हम एज और देन के बाद अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करते हैं। जैसे हम एक, एक, एक सेंटेंस उठाते हैं, Susanna's car is faster than Nelson. तो ऊपर वाले का मतलब ये है कि सुजाना की कार जो थी वो नेल्सन से तेज थी। तो हम ये कहना चाह रहे हैं कि सुजाना की कार जो थी वो नेल्सन की कार से तेज चलने वाली कार थी, नेल्सन की कार से, यानी सुजाना की कार का कंपैरिजन नेल्सन की कार से होगा, जबकि हमने सुजाना की कार का कंपैरिजन नेल्सन से कर दिया। आप समझ रहे हैं? तो ऐसा नहीं है, हम ये कहना चाह रहे हैं कि सुजाना की कार जो थी वो नेल्सन की कार से तेज थी, यानी तेज चलने वाली कार थी। तो इसलिए हम एज और देन के बाद, जैसे यहाँ पे देन लगा हुआ है, एज और देन के बाद अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सुजाना का कंपैरिजन अगर होता तो नेल्सन से होता, और सुजाना की कार का कंपैरिजन हो रहा है तो नेल्सन की कार से ही होगा। आप समझ रहे हैं? इंसान का कार से कोई कंपैरिजन नहीं है। हमें कंपैरिजन करने के लिए भी जो है एक कंटेम्प्ररी वस्तु लेनी पड़ती है। ऐसा नहीं है कि तारों का कंपैरिजन पत्ते से हो जाएगा, ठीक है, पृथ्वी का कंपैरिजन हड्डी से हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। इंसानों का इंसान से होगा, लड़की का लड़की से होगा, लड़की का लड़के से हो जाएगा। मतलब इस टाइप के जो कुछ कंटेम्प्ररी कॉमन होते हैं उनके साथ हम Possession करते हैं। तो कार का कंपैरिजन कार से होगा, सड़क का कंपैरिजन स्कूल से नहीं हो जाएगा, तो स्कूल का कंपैरिजन स्कूल से होगा, सड़क का कंपैरिजन सड़क से होगा। तो ठीक इसी प्रकार से सुजाना की कार का कंपैरिजन भी नेल्सन की कार से ही होगा। रूल नंबर टेन देखती हैं, इंपॉर्टेंट रूल है, इसमें बहुत सारे आपको कुछ पॉइंट्स दिख रहे हैं, तो मैं उनको आपको समझा देता हूँ कि अब तक जैसे हमने पढ़ा था कि लिविंग बींग्स के साथ अपोस्ट्रोफी एस का यूज़ होता है, तो कुछ चीज़ों के साथ अपोस्ट्रोफी एस का और भी यूज़ होता है जो हमें समझना चाहिए। सबसे पहले ऐसी चीज़ जो पर्सोनिफाइड हो, यानी अगर हमने किसी नॉन लिविंग थिंग्स को लिविंग बींग्स बना के प्रस्तुत किया है तो हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करेंगे। जैसे नेचर्स लॉ, अब नेचर का कोई कानून नहीं होता, प्रकृति का कोई कानून नहीं होता, लेकिन हमने प्रकृति को एक सजीव रूप दिया है। ऐसे ही सॉरोज टीयर्स, दुख अपने आप में दुख है तो दुखों के आंसू, आप समझ रहे हैं। तो यहाँ पर दुख, दुखों के अगर आंसू है तो यानी दुख रो रहा है, तो दुख रो के रो तो सकता नहीं है, तो हमने सौरों को एक फिगर बना दिया है, यानी एक मतलब पर्सोनिफाइड कर दिया है, उसे जीवित बना दिया है, ठीक है। तो इस कारण से जब हम किसी नॉन लिविंग थिंग्स को सजीव बना लेते हैं तो उस केस में हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करते हैं। ऐसे वर्ड्स जो स्पेस टाइम और वेट को डिनोट करते हैं या लेंथ को भी डिनोट करते हैं, उनके साथ भी हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करते हैं। जैसे ए बोट्स लेंथ, तो हम लेंथ डिनोट कर रहे हैं, a day's journey, a pound's weight, a week's holiday. तो जहाँ पर भी हम स्पेस, टाइम, वेट, लेंथ, इन सबको अगर हम क्या कहना चाहिए कि, अ, डिनोट करते हैं तो अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग कर सकती हैं। ठीक है, विद सर्टेन डिग्निफाइड ऑब्जेक्ट्स, जैसे अच्छा ये जो सर्टेन डिग्निफाइड ऑब्जेक्ट्स हैं या, अ, ये भी एक तरीके से पर्सोनिफाइड ही हो जाते हैं, तो इस घबराने की ऐसी कोई बात नहीं है। आप देखो जैसे कोर्ट्स की डिग्री, यानी, अ, न्यायपालिका जो कोर्ट, क्या कहते हैं कोर्ट को हिंदी में, जो कोर्ट है, कोर्ट का मतलब, अ, जो, जो भी फैसला है, कोर्ट का फैसला, तो कोर्ट भी देखो एक नॉन लिविंग थिंग है, कोर्ट ने फैसला दे दिया, तो कोर्ट फैसला दे रही है तो क्या कर रही है, पर्सोनिफाइड होकर दे रही है, यानी वो भी जीवित हो रही है, कोई जीवित व्यक्ति ही उसको दे सकता है। ऐसे ड्यूटीज कॉल, ठीक है, तो पुकार रही है आपकी ड्यूटी जो है, तो वो भी क्या है, पर्सोनिफाइड ही हो रही है, तो इसलिए इसमें डिग्निफाइड ऑब्जेक्ट्स लिख दी है, कोई ऐसा बड़ा अंतर नहीं है पहले और तीसरे में। ठीक है, तो इसमें भी कहीं ना कहीं पर्सोनिफिकेशन है ही। आगे चलते हैं, in a familiar phrases, in a few familiar phrases. तो फैमिलियर फ्रेजेस क्या है एक्चुअल में आप समझ लीजिए, जितने भी ईडियम्स और फ्रेजेस होते हैं उसमें अगर आपको लग रहा है आर्टिकल की प्रॉब्लम या Possession की प्रॉब्लम है, तो ईडियम्स एंड फ्रेजेस में ये सब मान्य होती हैं, चाहे वो आपको लगे रूल के हिसाब से गलत हैं या नहीं, इनके चेंज नहीं होते। ये जो एक बार बन गए ये बन गए, इनकी तब्दीलियां नहीं होती। यानी सीधी सीधी बात है कि ना तो ईडियम्स में आर्टिकल्स हटाए जा सकते हैं, और जैसे स्टोन है ना तो ये पर्सोनिफाइड हो रहे हैं, ना स्पेस टाइम कुछ बता रहे हैं, वेट बता रहे हैं, लेकिन ये फ्रेजेस हैं, ईडियम्स हैं, तो इसलिए ये चेंज नहीं होंगे, ना आर्टिकल हटेंगे ना Possession. लेकिन हमारा टॉपिक Possession है, तो इसलिए हमें ये याद रखना है कि Possession तो बिल्कुल भी नहीं और आर्टिकल भी नहीं हटते हैं। ठीक है, a stone's throw, out of harm's way, for God sake, for heaven sake, for mercy sake, ये सब ईडियम्स हैं, फ्रेजेस हैं, ये फिक्स रहते हैं, इनमें कोई तब्दीलियां नहीं होती हैं। या मोटे तौर पे भी आप समझ सकते हैं कि इनको आपको रटना ही पड़ेगा या याद करना पड़ेगा। विद कंट्री, कंट्री के साथ भी हम अपोस्ट्रोफी एस का यूज़ कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, आप ऑफ का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको कहीं मिले तो वो एरर नहीं होगा, वो नो एरर होगा। ठीक है, जैसे रशियाज हिस्ट्री, इंडियाज कल्चर, तो ये भी क्या है आपका, ठीक है। ठीक है, हमारा लेक्चर ख़त्म होता है। अब आगे फिर मैं आऊँगा एक नए टॉपिक के साथ, वो होगा आपका ग्रुप। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको ये सब समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आई हो, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको उसके उत्तर समझा दूंगा, आपका जो डाउट्स है वो क्लियर कर दूंगा। जय भारत, विजय भारत।